जिन लोगों ने तुम्बार नहीं देखी है उन्हें तुम्बार क्यों देखनी चाहिए क्योंकि ऐसे फिल्म हिंदुस्तान से बनी नहीं है इसलिए देखनी चाहिए Like Horror is not the correct word मेरे साइब से इसका genre आप define नहीं कर सकते यह दादी मा की कहानी है जैसे दादी मा कहानी सुनाती थी ना कि बेटा एक राजा होता था भी मैं तुम्हें कहानी सुनाता हूं कि एक राजा होता था वो एक गुफा में जाता था वहाँ एक राक्षष था वो राक्षष से खजाना लेके आता था और गेम ये था कि एगर राक्षष आपको टच करेगा तो आप भी राक्षष बन जाओगी अब ये कहानी है मतलब मुझे लगता है कि फोकलोर सही माईने में हाती मता ही बनी थी मेरे आप से कुछ 70s 80s में ऐसा मैंने नाम सुना हुआ है शायद जीतेंदर थे उसमें उसके बहुत फोकलोर बनी नहीं है इंडिया से तो इसलिए देखनी चाहिए कि इस जानरा की कोई फिल्म नहीं है ट्रिलर है ड्रामा है डर लगता है आपको और दादी मा की कहानी है सबसे ज़्यदा और कुछ ना कुछ सिखाती है आपको और हिंदुस्तान में तो खास करिये कि हम सिनेमा से सीखते हैं अब तो क्या कि बहुत आवेरनेस आगी है सोशल मेडिया के टाइम में एक टाइम था जैसे मुझे बहुत अच्छे सेहाद है कि त्री इडिट्स फिल्म देखने के बाद पेरेंट्स ने अलाओड किया था बच्चों के अच्छा बटा तुम सिंगर बनना चाहते हो कर लो तो से पहले तीन-चार प्रफेशन होते थे एंजिनेर बन जाओ आप ड सेप्चुलाइज़ेशन के टाइम नहीं क्योंकि अगर आप देखोगे तो होरर जैसी कोई ट्रीटमेंट नहीं है कोई जंप स्केर्स नहीं है कि आपको ऐसे लगए कि दरवाजा खुलेगा अब कौन आ जाएगा ऐसा कुछ नहीं मेरे साब से कि है क्रीचर है क्रीचर की फ तो अब किसमें डालोगे आप हौरर थ्रीलर यह करके आप टैक कर देते हैं हौरर बट इस नोट हौरर हौरर अकॉर्डिंग तो में जब हम इस पॉड़कास से प्रेप कर रहे थे और आपस में बात हो रही थी वी वर सेंग कि या यह यह इतनी हाई कॉंसेप्ट फिल्म है क यह conceptually बहुत advanced है and जिसने भी यह फिल्म लिखी है बहुत दिमाग लगाया हर सीन में I feel कि जब यह फिल्म शूट भी हुई है तब location scouting में बहुत दिमाग लगाया गया है lighting में बहुत ज़्यादा दिमाग लगाया है बहुत ज़्यादा detail oriented film I actually was terming it a high concept film but जवाब बाते कर रह इसका idea आपसे आया है I personally look at it as very very high concept It is like क्या चीज होती है कि यार एक कहा होत होती है local seasonal ऐसा कुछ करके होता है कि local खाना चीए seasonal खाना चीए तो बहुत ही local भारतिये film है Indian film है पर जो आपने कहा कि बहुत ही high concept है बिल्कुल high concept है इस film को बनाने में हमें 6 साल लगे उससे पहले रही ने बहुत मेहनत की हुई थी जो डिरेक्टर थे जब रही हमारे पास लेकर आया था तो एक बहुती detail चीज लेकर आया था कि उसके पास एक 700-800 पेजिस का तो पूरा booklet हुआ करता था जिसमें sketch किये हुए थे हर scene locations के फोटो थे पंकज और राही पंकज जो सिन्मोटोग्राफर थे उन्हों लोगों ने बहुत रिकी की थी तो हर चीज की तनी रिकी हो चुकी थे उसके बाद हमने शूट चालू किया उसके बाद हमने 6 साल लगा दिये आप फिल्म को देखोगे तो सिनमाटोग्रफी अतनी कमाल की है फिल्म की और मूड हमने कैप्चर की हमने बारिश में शूट की है तो उसके लिए अगर बारिश निकल गई तो हमें एक साल सीधा जंप करना पड़ता था क्योंकि बारिश तो चलो आप आर्टिफिशल करवा लोगे पर क्लाउट्स मैच करने पड़ेंगे हमने ऐसे दिन देखे हैं कि जहां हम हमारा पूरा सेट वेट कर रहा है बादलों के लिए तीन तीन चार चार पांच पांच दिन और विंड़ो यही है अगस सेप्टेंबर में शूट कर सकते हैं आप यह दो महीनों में तो नहीं तो मूड मैच नहीं होगा तो आप पूरी फिल्म में देखो गे तो आपको लगए यह ट्रांसपोर्ट करती है आपको सिनेमा से बाहर निकलोगे तो आप सोचोगे कि बारिश नहीं हो रही क्या यह चीज़े वी एफेक्स मैं छोटी सी स्टोरी सुनाता हूँ तो भई मेरे तो पैसे खतम होगे तो फिल्म बनाते बनाते तो फिल्म रेडी थी शूट हो गया था नाम भी था फिल्म का तो मैंने सोचा कि मुझे पोस्ट प्रोड़क्शन के लिए फंडिंग मिल जाएगी तो मैं किसी को ले आता हूँ तो मैंने प्रोडक्शन हाउस को अप्रोच किया, वो तयार हो गए अब वो एक सर्टन जगह से VFX करवाना चाहते थे इंडिया में मुझे वो जगह पसंद नहीं थी, मुझे उनका काम पसंद नहीं था तो मैंने का भाई, मैं मेरी प्रॉपर्टी बेच दूँगा, पर मैं यहां से VFX नहीं करवाँगा मैंने स्वीडन से VFX करवाया और यह तब की बाते हैं, अब तो VFX बहुत आम बात होगी हमने शुरू किया था 2012 में, यह जो मैं VFX की बात बता रहा हूँ, यह है 2015-16 के आस प्लस और उसमें बहुत मज़धार किस्ता बताता हूँ, वह स्वीडिश आदिवी को हम अपरोच कर रहे हैं और वो हमें जवाब नहीं दे रहा, नहां कहा रहा हैं नहां कहा रहा है उसको लगर रहा है कि हम पैसे नहीं देंगे, हम अन्नोन कोई हैं तो उसने मैं गा कियार मैं कान फिल्म फेस्टिवल में आ रहा हूँ, कान या कान्स जो भी प्रणाउंस करते हैं मुझे इसकी pronunciation कभी समझ भी नहीं आती तो अगर आप लोग वहाँ आना चाहो तो आजाओ मिलने के लिए तो मैं मेरा executive producer मेरा director हम सब वहाँ गए उससे मिलने के लिए उसने हमारा शकल देखा उनको लगा कि genuine लोग है पैसे वैसे दे देंगे तो उसने काम शुरू किया तो जैसे कि हर चीज़ का हमने इतना detail किया ना कि जैसे मुझे कभी-कभी मुगले आजम यादा जाती है कि जैसे मुगले आजम की ऐसे stories हुआ करती है कि जो हीरे थे वो असली थे जिनके साथ उन्होंने शूट किया था तो हमारी फिल्म आप देखोगे तो ताले देखोगे फिल्म में बस देखोगे जो बस यूज़ हुई है वो 1935 की बस से है जो बाइक यूज़ हुई है वो भी करीब उस एरा की बाइक है तो हर चीज जैसी होनी चाहिए ना कि VFX स्वीडन से हो रहा है आपका बैगराउंड अमेरिका से हो रहा है और ऐसा नहीं कि कहने के नाम से भी अमेरिका का मतलब हाई उसके अग्दम प्रॉपर आर्टिस ढूंड कर किया गया है हमारा पहला कट था साड़े दिन गंटे का हमारी एडिटर ने सबा साल लेड़ साल सिर्फ एडिटिंग की है उसको सौ मिनट का बनाया है तो हर चीज़ को जितना टाइम जो चाहिए था ना हमने वो दिया है इसलिए आप कहा सकते हो बिल्कुल हाई कॉंसेप्ट फिल्म है और फिल्में देखोगे तो बहुत लेयर्स हैं बहुत कुछ सीखने को है आफिल कि किसी कोना प्रेप करना पड़ता है तुम बढ़ के लिए तुम बढ़ देखने के लिए थोड़ा थोड़ा ओनेसलिए और यहम प्रेप कर रहे है कुछ औकल चीज़े हुई हाँ मतलब एक यह वाड़ा था अगर आपने देखी है फिल्म जिसमें हम शूट करते थे और वो आसपास के लोग कहते थे कि सर रात को यह ना वो थाली में कुछ रख देते थे तो एक दिन मैंने सोच आए मैंने का यारी क्या रख देते हो कि खाना रखते है जी कोई आता है मैंने का पागल हो गया तुम यार कैसी बाते करते हो तो मैंने बंद करवा दिया तो अगले दिन से कुछ ना कुछ प्रोबलम कुछ लाइट उड़ जाए कुछ फ्यूज उड़ जाए कुछ यह हो जाए कुछ वो हो जाए तो कुछ तो वियर्ड सा होना चालू हो गया तो मैंने का भाई तुम जो भी करते थे वो रिचुल करो इसको बंद मत करो तो ये हमारे साथ हुआ और मतलब आपको लगता है कि यार ये कैसे कोई सच कोई हो सकता है पर हमारी शूटिंग डिस्टरब हुई उसके कारण कुछ न कुछ और ऐसी चीज़ें जिनका कोई मतलब नहीं है वे ऐसी चीज़ें हो रही है कोई गिर गया किसी के लग गई चोट ऐसी चीज़ें हो रही है तो फिर हमने का भया इसको चालू रखो आप मुझ लगता कोई भी आप इस तरह की फिल्म बना होता है उसको कुछ हो ही जाता है ऐसा कहते है आइसा कहते है Actually सवाल यह कि यहां छेसे साल लगे है छेसी साल करे आप उसजोन में थे Right आपने कुछ साक्रिवास किया उन छेसाल हो में ऐसा मुझे लगता है, इस फिल्म को बनाने के लिए यर मैंने तो बहुत कुछ सेक्रिफाइस किया, मतलब 6 साल क्या मतलब मेरे लिए तो पिछले पूरे डैकेट में मेरी एक ही फिल्म है तुमबाड, as an actor वर्थ अ, थेंक यू बस यही सुनना था, तो मतलब मैंने मेरी लाइफ इस्टेक पे लगा दी, मेरी लाइफ में कुछ है ही नहीं लोग सौ साल बाद भी तुमबाड देखेंगे यर मज़ा आजया ऐसा होए तो, पर मुझे लगत तो पक्का होगा अगें, मैं आपको टैंजेंशल सवाल नहीं पूछ सकता तो अकसर पॉड़कास में एक फ्लो होता है फ्लो के साफ से जाता है बट क्योंकि ये वाली सेक्शन हमारी प्री सेक्शन है इसलिए कुछ आखरी सवाल पूछोंगा क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं लोग तुमबाड से? अगर किसी ने नहीं देखी है तो सिनेमा कभी कभी आपको जादू दिखाता है और तुमबाड वो फिल्म है जिसमें आप जादू देखोगे दूसरा सवाल फिल्म देखने के बाद एक इनसान के दिमाग में क्या बदलता है? तुमबाड देखने के बाद definitely एक बर आप सोचने पर मजबूर हो जाते हो कि यार बात तो सही है लालच बुरी बला है मुझे लगता तुम बाट देखने के बाद आप थोड़े से ज़्यादा मच्यूर बन जातो effectively वोई आप कह रहो बिलकुल कि ये बुजूर्गों का एक lesson है कि ग्रीड से दूर रहो हाँ लालच बुरी बला है मतलब हिंदी की बात है कि लालच बुरी बला है जो आपने end की बात की वो end यही था कि वो मुझे touch चाहिए मतलब सब creativity सब सब कुछ करो जो कुछ करना पर अंत में न मुझे महसूस करा हो कि यार बापने बेटे के लिए जान दे यही तुमबाड के context में इसी thought को expand कर दो कि इतने लोग आज भी इस film के बारे में क्यों बात करते हैं हम वैसे भी थोड़ी filmmaking जानते हैं filmmakers बात करते हैं writers rooms में बात होते हैं तुमबाड की बट आम जनता मतलब जने कभी filmmaking करनी भी नहीं वो लोग भी बात कर रहे हैं इस film के बारे में तो आपने correct क्या किया है according to you ये दिल वाले part के बारे में थोड़ा सा बताईए तुमबाड context में एक ये पापा ने वो जो आपने का बापने जान दे दी बेटे के लिए मतलब मुझे लगता है कि फिल्म की cinematography इतनी अद्बूत है मैं उससे में भी किसी को दिखाता था था ना उसको film समझ भी नहीं आती थी पर ऐसे लगता था था यार कैमरा का काम बहुत अच्छ है ये मैं बात कर रहू हूं 2014 की उससे में cinematography कोई बात ही नहीं करता था यहां पर दस साल पहले की बात कर रहूं तब यह होता था कि यार आइटम सॉंग कितने हैं गाने कितने हैं कॉमेडी कितनी हैं तो मैं उससे में भी footage दिखाता था ना किसी को तो रहा चलता था जो भी कहता था था सुंदर बहुत है तो जो सुंदरता है न वो लोगों को अट्रैक्ट करती थी सुंदरता कि cinematography बहुत खुब सुरत है कि बारिश, mood यह लोगों को अट्रैक्ट करता था उस समय भी footage देख कि लोगों को मज़ा आता था यह जिस समय film आई थी उससे में सिनेमा में कनेक्ट नहीं कि क्योंकि कोई बड़ा स्टार नहीं था बड़ा डिरेक्टर नहीं था बड़ा जमाना अलग था हमारे आगे अंदा दुन पीछे बधाई हो साथ मैं फस्ट मैं और OTT पे लोगों ने प्यार दिया इस वाई पीपल आर ये सॉरी आई नहीं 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 प्लीज आपके ये मुझे होरर फिल्म से बहुत डर लगता है मैंने मेरे जिंदगी में डियर्ड होरर फिल्म देखी है एक तो राज जो पूरी देखी है बिपाशावास है और ये बहुत देख कर से बहुत देखी है मुझे तो पता यार वो कौन सा एक्टर प्ले कर रहा है हाँ तू ठीक है ना तर्कुष चाहिए तो मुझे बता देना कि हम दोनों ही है मैं लगा कुछ कैमरा लगा हुआ हम मैं वैसा हूनी कि जा कि वैनिटी में चला जाओ मैं वही लेट जाता था सेट पे मैं बात करता रहता था था उनसे तो आदा घंटा में सो लेता था मुझे बबात मज़ा आता मुझे सेट पे रहने में बहुत मज़ा था तो मेरे लिए मुझे क्या डर लगेगा वहाँ अब मुझे जब दूसरों के फिल्म देखता हूना झाल झाल